आप भी उन सभी एप्लिकेशन से परिशान हैं जिसके थू आपको किसी फॉल्डर फाइल फोटो में लॉक लगाते थे और वही पैटर्ण और पासवर्ड और पीन के थू लगाया जाता था तो इस वीडियोज को आप देखते रहे हैं इस वीडियोज में आपको कुछ नया देखने को मिलेगा नया चीजिसके थू आप लॉक लगाँगे और नहीं कभी एप्लिकेशन हैंग करेगी और बहुत ही सॉफ्टली रन करेगी तो इस वीडियोज को देखते रहे हैं मैं इसको अपन करना है और इंस्टॉल कर लेना है मैंने तो पहले इंस्टॉल कर रखा है तो आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा धुकावट के लिए बहुत खेद है हमें अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल वाले बटन को दबा कर जो कर देना है ताकि जब भी हम कोई वीडियो अप्लोड करें तो आपको नोटेविक्शन शराब जया है धन्यवाग डाउनलोड होने के बाद आपको उसे उपन करना है तो लिजी हम उपन कर रहे हैं अपन करते ही क्या क्या फीचर्स हैं तो आपको नेक्स्ट करती है जाना है यहाँ पे last में आपको जाता है get started तो get started पर click करके start कर देना है इससे पिले अगर आपको पढ़ना है तो आप starting में जितनी चीज़ दिये हुए तो आप easily वी से उसे पढ़ सकते हो तो आपको man हो तो आप पढ़ना वरना छोड़के next करके सीधे get start पे click कर देना है उसके बाद आपको यहां grant permission कुछ मागेगी तो उसके लिए आपको सीधा exit और turn on दो option लिखा हुआ है तो turn on पे click करके इसको permission देना है तो वो सीधे आपके setting की accessibility को खोल देती है और यहां आपको इस application को ढूंड लेना है जाए तो यह दिखे यहां my device lock दिख रहा है तो इसपे click करेंगे और इसे permission देंगे on करके यह दिखे on हो गया और feedback आजाएंगे back आते हैं यह आपको यहां आपको कोई pin रखना होता इसके जिस तरह पासवर्ड लगाते हो जितरह आपको एक pin रखना होगा सो से पहले यहां पर दो बार आपको ड इसका application का जो main part है वो आपको आड़ा है security advice आप strongly recommend कर रहा है कि आप setting में lock लगा देना इसका और यहां एक setting में दिया हुआ होगा uninstall protection for my device lock तो उसको भी on कर देना ताकि आपके पिना permission के कोई भी इस application को uninstall ना कर से okay करते हैं और आगे बढ़ते हैं आप लिस्ट दे दिया इस जो आपको दिख रहे हैं डैस उस पर क्लिक करते हैं और setting में चलते हैं यहां बहुत सारे option आपको दिख रहे होंगे lock manager photo vault उतला फोटो में lock लगाएंगे सब तो यह सब को बाद में आप देखना मैंन चीज हो है वो चीज आपको दिखाता हूँ तो lock type यहां आते हैं और lock type पे क्लिक करते हैं आपको देखो धेर सारे option में पिन, code, password, pin लगाना है मतला 123 लगाना है पासवर्ड नाम लखना है वो लगा सकते हैं लग पेटर्न रिजेंडर लेगी हो जता है यह तो बहुत पुराना होचका मैं भी जो निव चीज दो दिया हुआ वह है signature and fingerprint इस mobile नहीं है तो बहुत नहीं दिखा सकता तो चलिए आपको signature वाला दिखाता हूँ तो continue करते हैं और यहां आप इस लिखा हुआ आता है और next करते हैं जो इसको और next निक बात start अब यहां पर आपको signature डालना है जो आप लॉक में डाखना चाहते हैं तो मैं यहां डाक रहा हूँ और यह आपको 10 बार जो है डालना है एक बार दें 10 बार आपके हाथ को पकड़ लेती है यह बस यहां इसकिन पर नहीं ले तो उससे कोई प्रोब्लिम नहीं होता है कि उंगली सिर्फ वैसा चलना चाहिए सब बार और यह हमने पुड़ा कर लिया है तो इस तरह से वह लॉक हो चुका है अब बात करते हैं इस पेशल जो फीचर बताया जा रहा था वह चीज एक्टिवेट करना है वह एक्टिवेट करने के लिए यहां नीचे आए तो यहां अब हमारे इस अप्लिकेशन को कोई अनिस्टॉल नहीं कर सकता है क्योंकि सेटिंग में यह जो है अनिस्टॉल को आएगा है अब और सारे बहुत सारे बहुत सारे बहुत चीज पर लगाया था एक प्लेस्टोर को पहले खोलते हैं तो जैसे ही हमने ख्लेस्टोर पे क्लिक किया तो यह देखिए पासवर्ड आल लिए तो सब्सक्राइब हमारे को गलत पासवर्ड डाल के दिखाएंगे क्या खोलता है यह तो लीजिए हम गलत डालते हैं देखिए यह रेड आ गया चाड़ों मतलब हम गलत डाल दीए चले सही ही डाल देते हैं यह देखिए सही डालते हैं वो खुल गई तो उमीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताईए और इसी तरह के धेर सारे वीडियो देखने है तो सब्सक्राइब बट ढ फैँ करते हैं यह दो आएगी बः पसंद आखिए और बाताईए और